Hello friends, welcome to treatswithcharu. आज मैं आपको नारियल से होने वाले फ़ायदों के बारे में जानकारी दूंगी। नारियल एक उपयोगी फल के रूप में जाना जाता है, जैसे कच्चा नारियल, सूखे नारियल, नारियल का पानी। नारियल के अनगिनत फ़ायदे होते हैं जो स्वास्थ्य के लिए लाभदायक हैं। इसमें कई तरीके के विटामिन और खनिज होते हैं जो शरीर की रोग प्रतिरोध क्षमता को बढ़ाने में मदद करता है। आज मैं आपको COCONUT से होने वाले फ़ायदों के बारे में जानकारी दूंगी। डायबिटीज़ के लिए कच्चे नारियल का सेवन रोज़ाना बेहतर होता है। यह बहुत ही फ़ायदेमंद होता है क्योंकि नारियल इंसुलिन बनाने में मदद करता है। इंसुलिन की सहायता से शरीर ग्लूकोज को ऊर्जा में बदल देता है। ये रक्त में शुगर की मात्रा को नियंत्रित रखता है। इम्यूनिटी बनाने के लिए सभी को कच्चे नारियल का सेवन करना चाहिए। नारियल में प्रचुर मात्रा में एंटीबैक्टीरियल गुण पाए जाते हैं जो शरीर में संक्रमण को आने से रोकते हैं। हड्डियों को मजबूत रखने के लिए कच्चे नारियल में प्रचुर मात्रा में Calcium और Magnesium होता है जो हड्डियों को मजबूत रखने में मदद करता है। इसलिए रोज़ाना कच्चे नारियल का सेवन करना चाहिए। नारियल मेमोरी को तेज़ करने में भी सहायक होता है। ये स्किन के लिए भी काफ़ी फ़ायदेमंद है। इसे कई तरीके के व्यंजनों को बनाने में इसका यूज़ किया जाता है, जैसे तेल और चटनी के रूप में COCONUT का उपयोग किया जाता है। COCONUT बॉडी के एक्स्ट्रा फैट को भी बर्न करने में हमारी मदद करता है। ये कॉन्स्टिपेशन के लिए भी अच्छा है। iron की कमी को ये दूर करता है। जिन्हें अनीमिया की शिकायत है वो इसका ज़्यादा से ज़्यादा यूज़ करें। ये दिल के मरीज़ों के लिए भी अच्छा है। ये आर्थराइटिस को भी होने से रोकता है। ये यूरिन इन्फेक्शन से हमारा बचाव करता है। फ्रेंड्स, आशा करती हूँ कि आज की मेरी ये वीडियो आपको ज़रूर पसंद आई होगी। अगर हाँ तो आप मेरे चैनल Treats with Charu को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब अवश्य करें। Thanks, enjoy.